समास से भी डॉक्टर अमित खरे पहुंचे डाइरिया ग्रस्त पटोरी सुख सागर मेडिकल कॉलेज का स्टाप रहा मौजूद सिभी लगा कर किया वीमार व्यक्तियों का परिछन एबं बितरन की निसुल के दवाइन्या सुकरवार को समास से भी डॉक्टर अमित खरे को जैसे ही ग्राम पटोरी की घटना का पता लगा वह ततकाल ही सुख सागर मेडिकल कॉलेज और उनके स्वेम के अस्पताल की पूरी टीम एवं दवाइन्यों से लेस्ट एम्बूलेंस को लेकर 25 से 8 किलोमेटर दूर डाइरिया ग्राम पटोरी पहुंचे जहां आदिवासी महले में पहुंचकर उन्होंने सिवर लगाकर बीमार व्रक्तियों कर स्वास परिक्षन किया साथ ही ने निशुल के दवाइन्यां दी इसके बाद उन्होंने कुछ मरीजों को अपने साथ एम्बूलेंस से लेकर स्वास कर्ण बाद पहुंचे और स्वास्तकर में भरती मरीजों को भी देखा इवम दवाईन्यां उपलब्द कराई इसके अलावा उन्होंने इस गंभीर स्टिक को देखते हुए एम्बूलेंस भी उबलब्द करा कराकर रखी है ताकि कोई भी मरी यदी इलाज के लिए जवलपुर ज चाहे तो निशुल के इस एंबुलेंस सेवा का लाब ले सकता है बता दें कि अब तक पांच लोगों की मौत हो चुकी है इस मौके पर अनिल तेवारी एबं पटोरी सरपंच रिमती जोती पटेल भी मौझूद रहे अनिल तेवारी जी के मात्यम से हमें अदेश हुआ कि ग्राम पटोरी में हमारी पभी विधान सबग के अंतरकर पटोरी है जो कल आधवाशी परिवार के दीन से चार वेक्टियों की मौत्यों की सुच्रा फराप्त हुई हमें आज हम अचानक पहुंचे देखा हमने ग्रामीड में बड़ी स्थी भायवय स्थी वहां पर हलागी सरकार के दोरा वहां पर स्टाप बठाला गया वहां पर फिर भी मैं चाहता हूँ सरकार से आगरे करता हूँ कि हापर स्पिसल टीम भेजी जाए सेंपल लिया जाए जैसे स्टाप के सहथ दलबल के सहथ आज में पटोरी पहुंचा सरकार अपना पर समधाएक स्वास केंद में भी मैंने देखा मरीजों की स्थी बड़ी खराब है मैं एक एंबुलेंस यहां पर रखी हुई है जो भी मरीज अगर यहां से नई सटल हो पा रहे है तो उनको जबरप मेडम है उनका ही बड़ा अच्छा सहुग रहा है